आएए देखते हैं इन्वेस्टर को किस में ज्यादा कमाने को मिला ये शेर में या निफ्टी-फिटी इंडेक्स में 1-1-2014 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था 6 साल बाद 1 जान्युआरी 2020 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था अगर हमें निफ्टी के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे स्टोक में चार बाते होनी चाहिए 1. लंबी अउधी में शेर प्राइस बढ़ती रहनी चाहिए 2. जब मार्केट में बड़ा फोल आता है तो हमारा स्टोक ज्यादा नहीं गिरना चाहिए निफ्टी के मुकाबले 3. जैसे ही मार्केट रिकवर होती है हमारा स्टोक तेजी से रिकवर भी करना चाहिए निफ्टी के मुकाबले 4. हमारा शेर अपने सेक्टर का टॉप शेर होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे कि ये शेर निफ्टी से बेटर है या नहीं यानि कि पहले 3 पॉइंट्स इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको सेक्टर का टॉप शेर चुनना है तो उस वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है 1-1-2014 को 1 लाग रुपे इस शेर में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद इस शेर में इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपे हो गए मार्च में इस इन्वेस्टमेंट की वेल्यू हो गई और करंट शेर इन्वेस्टमेंट की वेल्यू है 1-1-2014 के दिन 1 लाग रुपे Nifty 50 Shares में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1-1-2020 के दिन वह 1 लाग रुपे हो गए मार्च 2020 में उस इन्वेस्टमेंट की वेल्यू हो गई और अभी की वेल्यू है 1st point में Nifty हार गया 2nd point में Nifty जित गया 3rd point में Nifty हार गया 1 minute के लिए हमें ये भी सोचना चाहिए कि ये Share और Nifty का Index जैसे पिछले 7 सालों में चले है वैसे ही अगर अगले 7 सालों तक चले तो उनकी वेल्यू कहां पहुँचेगी 2020 में किसका Performance बेटर रहा ये Share का या Nifty का ये है पिछले एक महिने का रिटर्ण ये है दो महिने का रिटर्ण ये है तीन महिने का रिटर्ण ये है छे महिने का रिटर्ण और यह है पिछले 9 महिने का रिटर्न तेंक यू